हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS TUTORIAL पर स्वागत है। तो आज हम लोग इस वीडियो में JAC board class 6 का weekly test social science का वेरी वेरी important Question देखने वाले हैं। इस वीडियो में हम लोग social science का देखेंगे। इसके बाद मैं आप लोगों के लिए संस्कृत का भी मोस्ट important Question अपलोड कर दूंगा। यहाँ पर जो भी क्वेश्चन है सभी very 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 important Question है। अच्छी तरीके से सभी क्वेश्चन को आप लोग याद कर लीजिएगा ताकि आपका weekly test अच्छे से जाए। और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा ताकि उन लोगों का भी weekly test अच्छे से जा सके और उन्हें भी इस वीडियो का लाभ हो सके। और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए बिना देर के हम लोग क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आप लोगों से 10 MCQ Question पूछा जाएगा और 5 सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाएगा, जैसे पहले होता है उसी प्रकार से। देखिए पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से जैन धर्म का संस्थापक कौन है? कौन जैन धर्म के संस्थापक हैं? पहला गौतम बुद्ध, दूसरा महावीर, तीसरा अशोक, चौथा कोई नहीं। तो जैन धर्म के संस्थापक महावीर जी हैं। ऑप्शन नंबर दूसरा बिल्कुल सही हो जाएगा। इसे आप लोग याद कर लीजिएगा, वेरी वेरी important Question है। फिर देखिए नेक्स्ट अगला सेकेंड नंबर, गौतम बुद्ध के माता का क्या नाम था? गौतम बुद्ध के माता का क्या नाम था? पहला ऑप्शन है माया, दूसरा छाया, तीसरा लक्ष्मी, चौथा गीता। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला माया। गौतम बुद्ध की माता का नाम माया देवी था। इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट थर्ड नंबर की ओर। थर्ड नंबर का क्वेश्चन देखिए, कल्पसूत्र जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ किस भाषा में लिखी हुई है? कल्पसूत्र जैन धर्म का सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है, किस भाषा में लिखा गया है? हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत या फारसी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीसरा, संस्कृत में कल्पसूत्र लिखा गया है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट हम लोग चार नंबर की ओर। चार नंबर का क्वेश्चन देखिए, वायुमंडल को मुख्य रूप से कितने मंडलों में बांटा गया है? यानी कि ये हमारा पृथ्वी है, तो पृथ्वी के चारों ओर जो वायु का आवरण है इसे वायुमंडल कहते हैं। इसको कितने खंडों में बांटा गया है? तो इसको टोटल 5 खंडों में बांटा गया है। ठीक है, देखिए ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर ग, ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला 5 नंबर, पृथ्वी पर कितने महाद्वीप हैं? पृथ्वी पर कितने महाद्वीप हैं? पहला ऑप्शन है 4 महाद्वीप या 6 महाद्वीप या 5 महाद्वीप या 7 महाद्वीप। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पृथ्वी पर 7 महाद्वीप हैं, जिसमें से सबसे बड़ा एशिया है और हम लोग भी एशिया महाद्वीप में रहते हैं। फिर देखिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन सिक्स नंबर, नीला ग्रह निम्न में से किस ग्रह को कहा जाता है? नीला ग्रह किस ग्रह को कहा जाता है? पृथ्वी को, मंगल को, शुक्र को, बुध को। तो ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो चलिए सिक्स नंबर का आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि सिक्स नंबर का क्या सही आंसर होगा, किस ग्रह को नीला ग्रह कहा जाता है। कमेंट कीजिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स देकर। अब हम लोग बढ़ते हैं सेवन नंबर की ओर। सेवन नंबर का क्वेश्चन है, सबसे बड़ा महासागर निम्न में से कौन है? सबसे बड़ा महासागर बताना है। पहला ऑप्शन है प्रशांत महासागर, दूसरा हिंद महासागर, तीसरा अंटार्कटिक महासागर, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो सबसे बड़ा महासागर है प्रशांत महासागर, इसको आप लोग याद कर लीजिएगा। प्रशांत महासागर सबसे बड़ा महासागर है। सबसे बड़ा द्वीप एशिया महाद्वीप। ये तो बचपन में ही सब आप लोग याद किए होंगे। देखिए नेक्स्ट आठ नंबर, संविधान का प्रस्तावना निम्न में से किस वाक्य से शुरू होता है? संविधान का प्रस्तावना किससे शुरू होता है? पहला देखिए, मैं भारत का, दूसरा ऑप्शन है हम लोग भारत में, तीसरा ऑप्शन है हम भारत के लोग, और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो देखिए भारत का जो संविधान का प्रस्तावना है वो शुरू होता है हम भारत के लोग भारत को, एक संपूर्ण इस तरीके से हमारा प्रस्तावना शुरू होता है। तो ऑप्शन नंबर तीसरा बिल्कुल सही हो जाएगा, इसे आप लोग याद कर लीजिएगा। फिर देखिए नेक्स्ट अगला नौ नंबर, जयपाल सिंह मुंडा किस खेल से जुड़े हुए थे? जयपाल सिंह मुंडा किस खेल से जुड़े हुए थे? पहला फुटबॉल, दूसरा क्रिकेट, तीसरा हॉकी और चौथा कबड्डी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जयपाल सिंह मुंडा हॉकी से जुड़े हुए थे। इसे आप लोग याद कर लीजिएगा, वेरी वेरी important Question है। हम लोग बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन बढ़ने से पहले आप लोगों को मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आप कंप्यूटर में, अगर आप कंप्यूटर में इंटरेस्टेड रखते हैं और कंप्यूटर सीखना चाहते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, वो भी यूट्यूब के माध्यम से, तो एक चैनल है जिसका नाम है Divine Classes an institute of education. यहाँ से आप फ्री ऑफ कॉस्ट कई प्रकार का कंप्यूटर नॉलेज आप प्राप्त कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, जाकर एक बार जरूर चेकआउट करिएगा और अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन बढ़ते हैं हम लोग अब दस नंबर। दस नंबर का क्वेश्चन है, बाबू राम नारायण सिंह वर्तमान के किस जिले के निवासी थे? बाबू राम नारायण सिंह वर्तमान के किस जिले के निवासी थे? पहला ऑप्शन है चतरा, दूसरा गुमला, तीसरा हजारीबाग, चौथा रांची। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पहला चतरा, जो कि फिलहाल अभी बिहार में है।
तो बाबू रामनारायण सिंह चतरा जिला के निवासी थे। इसे आप लोग याद कर लीजिएगा, वेरी वेरी important Question है। सभी क्वेश्चन को आपको याद कर लेना है और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी इस वीडियो का लाभ हो सकेगा। अब हम लोग एक एक्स्ट्रा मोस्ट important Question देखते हैं। ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों को प्रीवियस वीडियो में बताया था, फिर भी यहाँ पर एक बार रिकॉल करा दे रहा हूँ, रिवाइज करा दे रहा हूँ। देखिए, पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहा जाता है? पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहा जाता है? तो इसका उत्तर देखिए, पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत से अधिक भाग जल से घिरा है, इसलिए बाह्य अंतरिक्ष से यह नीला दिखाई पड़ता है। यही कारण है कि इसे नीला ग्रह कहा जाता है। ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अच्छे तरीके से आप लोग याद कर लीजिएगा। पृथ्वी का इकहत्तर प्रतिशत से अधिक भाग जल यानी कि पानी से घिरा हुआ है और अंतरिक्ष से अगर हम लोग देखते हैं तो हम लोगों को नीला दिखाई देता है। यही कारण है पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। इसे आप लोग याद कर लीजिएगा, सभी क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा और वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आगे भी मैं आप लोगों को इसी प्रकार से मदद करूंगा। और जो नीचे डिस्क्रिप्शन में Divine Class an intitution of education का लिंक दिया गया है, कंप्यूटर सीखना चाहते हैं तो नीचे जरूर जाकर चैनल को विजिट कीजिएगा, वीडियो को देख लीजिएगा, अगर अच्छा लगेगा तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और कंप्यूटर सीखना तो आजकल ज़रूरी ही है, ठीक है, तो कंप्यूटर सीख लीजिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching video. जय हिंद, जय भारत।